नमस्कार प्रिय किसान भाइयों, आपका अपने चैनल GFarm Kheti Badi में फिर से एक बार स्वागत है। आज देखो हम चर्चा करने जा रहे हैं यहाँ पर कि जब हमारी Pyaj ki nursery है उसको हम उखाड़ के हमारे खेत में लगाते हैं तो उसके लिए हमें क्या उपाय करना चाहिए ताकि हमारे खेत में हमारा एक स्प्रे आसानी से बच जाए और जो फसल है वो भी हरी भरी, मतलब लगने के साथ में ही हमारे खेत में अच्छी हरी भरी दिखती रहे। तो उसके लिए उपाय हमें यहाँ से शुरुआत करनी है किसान भाइयों। जब हमें लग रहा है कि अब हमें एक दिन या दो दिन के बाद में हमारी नर्सरी उखाड़नी है तो उसके कम से कम दो दिन पहले हमारे खेत में जो नर्सरी वाली जगह है, Pyaj ki nursery की जगह है, वहाँ पर एक स्प्रे मारना है। तो वो स्प्रे लेना किसका है? तो किसान भाई कोई हमें हेवी दवा नहीं लेनी है यहाँ पर कि बहुत ज़्यादा हमने हेवी टेक्निकल ले लिया उसका स्प्रे कर दिया है। हेवी टेक्निकल यहाँ पर कब लेना है कि हमारे खेत में जब हमें देखना है कि जो उसका पत्ता होता है उसे निकाल के देखना है कि यहाँ पर कहीं यहाँ पर थ्रिप्स बहुत ज़्यादा तो नहीं है, पीलापन बहुत ज़्यादा तो नहीं है, इन चीज़ों को देखकर दवा डालनी है। तो किसान भाइयों सबसे पहले यहाँ पर मैं हल्का सा डोज आपको बताना चाहूँगा शुरुआत में कि पॉलीट्रिन, सिजेंटा क्या पॉलीट्रिन ले लीजिए, जिसका डोज हमें प्रति 25 लीटर पंप में 50 एम एल लेना है। इसके साथ में आप रिजेंट ले सकते हैं या सीधी बात कहूँ फिप्रोनिल ले सकते हैं, उसे लेना है हमें 25 से 30 एम एल। ये दो टेक्निकल है जो हमारी थ्रिप्स पर अटैक करते हैं, ये दोनों लेना है हमें। इसी के साथ में आप किसी भी कंपनी का झाइम ले लीजिए तो ये क्या टॉनिक के रूप में आपको काम करेगा और हमारी फसल को हरा भरा बना के रखेगा। और साथ में चिपकू जरूर डालना है किसान भाइयों। क्या है कि नर्सरी में हमारी वैसे पौधे बहुत पास पास में होते हैं और चिपकू डालेंगे तो दवा वहाँ की वहाँ चिपकी रहेगी जो हमारे ज़्यादा दिन तक उस पर असर बना के रखेगी। अच्छा किसान भाई, ये तो हमारे हो गया इंसेक्टिसाइड और एक टॉनिक हो गया। अब हमें फंगिसाइड भी जरूर डालना है यहाँ पर। तो मैं आपको तीन फंगिसाइड बताऊंगा, तीनों में से आप कोई सा भी इस्तेमाल कर सकते, कोई समस्या नहीं है। या तो आप रेडोमिल डाल लीजिए, कस्टूडिया डाल लीजिए, या फिर यहाँ पर आप हमारा जो थायोपेट मिथाइल आता है, रोको पाउडर के रूप में आता है, वो डाल लीजिए। तीनों का डोज मैं आपको बता देता हूँ। अगर जो आप रेडोमिल डाल रहे हैं तो प्रति पचास एम एल, मतलब प्रति पचास ग्राम प्रति हमारे पच्चीस लीटर पंप में यूज़ कर सकते हैं। वहीं पर अगर जो कस्टूडिया डाल रहे हैं तो नर्सरी साठ दिन की हो गई जिसका बता रहा हूँ मैं आपको, कस्टूडिया आप पच्चीस एम एल प्रति पच्चीस लीटर पंप में डाल सकते हैं। अगर जो ये नहीं डाल रहे हैं तो आप पचास ग्राम थायोपेड मिथाइल या रोको पाउडर जिसे बोलते हैं वो ले सकते हैं। तीनों में से कोई सा भी ले लीजिए, कोई समस्या नहीं है। देखिए किसान भाइयों, मैंने आपको कम से कम दवा बताई और मेरी कोशिश है कि कम से कम दवाई में हमारी फसल अच्छी से अच्छी बनी रहे। डालने को तो मार्केट में ढेरों दवाई हैं, दुकान वाले जाओगे आपको थैली भर के दे देगा, ले भाई ये दस दवाई है, फलाना ये भी डाल दे, ये टॉनिक डाल दे, तेरा रोप अच्छा शानदार हो जाएगा। तो ऐसा कुछ नहीं करना है। जितनी ज़्यादा दवाई डालोगे आने वाले समय में खेत में नर्सरी जाएगी तो फिर वहाँ दवाई और ज़्यादा डालनी पड़ेगी, समस्या और बढ़ती जाएगी। इसलिए कम से कम दवा डालें और अच्छी से अच्छी दवा डाल लें। मेरा तो कुल कहने का तात्पर्य यहाँ पे खर्चा करोगे तो ढेर खर्चा करने के लिए।
तो बस ये दवा डाल लीजिए, हल्का डोज है, बहुत बढ़िया, कोई शानदार, कोई दिक्कत नहीं है आपको। तो ये डोज डालिए और नर्सरी अपने खेत में लगाइए, जिससे आपको लग, नर्सरी लगाने के बाद में कम से कम पहला डोज हमारा 12 से 14 दिन का बच जाएगा। तो किसान भाई हमारे द्वारा दीजिए जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट कर कर जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे अपने और किसान मित्रों साझा करना ना भूले। धन्यवाद।